दोस्तों स्वागता आप सभी का आपके अपने यूडोब फामिले पर आज इस सुडियो में आपके लिए काफी बड़ी खुसकबरे लेकर आएं उन्हीं वाओ के लिए जो कि नर्सिंग असिस्टेंट रेट से जाना चाहते हैं इंडियन आर्मी के अंदर अगनीपती उसना आने के बाद यहाँ पर कहीं सारी ऐसे केंडिडेट से जिनको डाउट था कि अगनीपत के द्वारा ही क्या हमारे जो नर्सिंग असिटेंट रेट की बड़ती होती है उसी से ली जाएगी या अलग से इसको पर्मानेंट रखा जाएगा दोस्तों आपको क्लियर ली यहाँ पर आपको बता दे हम कि जो नर्सिंग असिटेंट के भरती इसको पर्मानेंट कमिशन के अंदर रखा गया है क्योंकि नर्सिंग असिटेंट और वैटनरी की जो भरती होने वाली इसकी भी ओपन रेली भरतिया होने वाली है कहीं सारे एसे ARO है जहांपर रेली केस के नोटिफिकेशन भी जारी कर दिये गए है तब कौन से ARO हेड़कोर्टर के अंदर आते हैं तो यहांपर आप नोटिफिकेशन को देख लिजेगा ओफिशल एक अलग-अलग राज्जु का नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो यहांपर आप चेक आउट कर लिजेगा उसके साथ हैं एक अलग राज्जी के यहांपर नोटिफिकेशन फूल डिटियर से आपको देने वाले हैं क्या कैस में क्राइटिरिया आपका होना चाहिए तो दोस्तो इस वीडियो को कंप्लिट लेखेगा अगर आप पहली बार आए डिफिस से उपके अपडेट पर राप्त करने के लिए आज ही जरूर सिस्क्राइब कर लिए दोस्तो आपको बता दें जो भरते हम आपके लिए लेकर आए आपको बता दें यह 21 नवंबर 2022 से लेकर 22 नवंबर 2022 के बीच में आपको इस भरती को किया जाएगा जो भी गेंडिडिट इसमें eligible रहते हैं उसमें आपको form apply करना होगा रजिस्टरेट करना है official website पर और इसका form आपको apply करना होगा इसके online registration एक अक्टूबर से लेकर 30 October के बीच में आपकर आपकर कर सकते हैं official website पर जाकर जो भी आपको बता दे दोस्तों कि online registration आपर mandatory होता है तो आप online registration इसमें जरूर करेगा advisory दी गई है अगर हम बात करें इसमें तो पोस्ट आपकी soldier nursing assistant की होने वाली है चाहँ पर अगर हम बात करें आपकी admin card जो जारी किया चाहेंगी है हाँ पर location और सारी चीज़ जो रहेगी इस rally की एक किस नवंबर से लेकर 22 नवंबर के बीच में होने वाली है यहाँ पर registered email ID पर आपका admin card आपको तीन नवंबर से लेकर 10 नवंबर के बीच में मिल जाएगा अगर हम बात करें इसमें eligibility condition की तो यहाँ पर जो भी candidate nursing assistant में form apply करना चाहते हैं उनमें education credit area की बात करें तो 10th plus 2 ने की intermediate examination आपने pass का लिया science subject जिसमें physics, chemistry, biology और इंग्लिस में minimum 50% marks आपके होने चाहिए and minimum में हाँ पर सभी subject में मिलाकर 40% से उपर ही आपके होने चाहिए इस बात का विश्चेशन रगे चुछ आठ सब्जिक्टे जैसे physics, chemistry, biology और इंग्लिस में 50% से उपर रहेगा तो ही आप इसके लिए eligible रहेंगे अगर हम बात करें nursing assistant, veterinary की तो यहाँ पर उम्रे सीमा तो उम्रे सीमा आपको 17.5 से लेकर 25 वर्से तक दी गई है आपर जो relation दिया गया है उसके दोरा अगर हम बात करें आपके बावने डेट की 1 October 1997 से लेकर 1 April 2005 के बीच में अगर आपके edge limit है मतलब बावने डेट है तो आप इसमें apply कर सकते है हाइट के बात करें तो एक सो सरसर सेंटेमेटर weight आपका हाइट के साबसे लगबग मैजर किया जाता है लेकिन आपका 50 कैसी लगबग होना चाहिए इसके साथ है अगर हम बात करें दूसरे इसमें education qualification की तो सारी education qualification में जिते हैं इंपोटने डॉकुमेंट से वह सभी यहाँ पर आपको लेकर जाना होता है बीम की बात करी तो pull-ups के यहाँ पर काफी important update है यहाँ पर marks भी आपको मिलने वाले इस बात का विशह जान रहते हैं इसके पहले हैं आप नहीं मिलता था पुल-ups के marks आपको नहीं दिये जाते हैं उसके बाद 9 feet ditch होने वाली need qualify आपको करना होता है और जिग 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 बैल documents के तो important documents के ऊपर complete video हम आपको बदा आ चुके हैं पहले ही दे चुके हैं तो उस वीडियो को आप दे सकते हैं आई बटन ये वीडियो के description में उसका link आपको मिल जाएगा आपको बता दें मदबते इस 36 गड़ की nursing assistant veterinary के जो भरती आपकी होने वाली है आपकी जो 21 November से लेकर किसमें किस तरीके से आपको form apply करना होगा उसकी complete video आपको चाहिए तो जरूर कमेंट करेगा जाता से अदम दोस्तों को साथ जरूर सेर करेगा जो कि इंडियन आरमी में permanent commission के अंदर मतलब nursing assistant में जाकर आपने देश की रक्षा करना चाते हैं